बच्चों, मैं आपके हिंदी टीचर। बच्चों, आज आपका, आपकी पाठ्य पुस्तक सुमेधा हिंदी पाठमाला पाठ तीन, Chhote Bhim Ne Sikhaya Sabak नामक कहानी पाठ को पढ़ाएँगे। बच्चों, ये एक काल्पनिक कहानी है। इस कहानी के माध्यम से यह शिक्षा प्राप्त होती है कि हमेशा अति बुरी चीज़ होती है, यानी हर चीज़ की सीमा होती है। सीमा से हटकर यदि कोई कार्य करते हैं तो हमेशा हानिकारक होता है। तो इस पाठ में इसी की शिक्षा दी गई है कहानी के माध्यम से। उसका सारांश हम आपको समझाएँगे, उसको ध्यान से सुनिएगा। चलिए देखते हैं। बच्चों, ये एक मनोरंजक कहानी है। इस कहानी के माध्यम से बच्चों को एक शिक्षा दी गई है कि अति हमेशा बुरी होती है, अर्थात यह कहानी यह सीख देती है कि हर काम की एक सीमा होती है और उसी सीमा में रहकर ही कार्य को करना चाहिए। इसी तरह इस कहानी से भी एक संजू बाबा नामक बच्चा है, जिसका छोटा सा बच्चा है, जिसका नाम है संजू बाबा। उस संजू बाबा नामक बच्चा है जो हमेशा अपनी मनमानी करता है, खाने में नखरे, पढ़ाई में नखरे ऐसे दिखाता था जैसे मानो वह विश्वविद्यालय में पढ़ने वाला विद्यार्थी हो। अर्थात पढ़ने में छोटे कक्षा, नर्सरी कक्षा का बच्चा है, लेकिन उसका रहन सहन, उसका हाव भाव, उसकी नखरे, उसकी शैतानी इतनी अधिक थी कि मानो वो बहुत बड़े क्लास में पढ़ने वाला विश्वविद्यालय का विद्यार्थी हो। खाने में नए नए पकवानों की फरमाइश, पाठशाला में पढ़ाई कम करते, शैतानी ज़्यादा करते। पाठशाला से आते ही, यानी स्कूल, पाठशाला माने पढ़ने का घर, स्कूल से आते ही बैग पटक कर सीधे टीवी देखना शुरू करना और रिमोट यानी टीवी का रिमोट को अपने अलावा किसी को नहीं देता। पापा को समाचार नहीं सुनने देते, क्रिकेट नहीं देखते, मम्मी को उनकी पसंद का कोई भी सीरियल नहीं देखने मिलता था। अर्थात इस प्रकार से अपनी शैतानियों से उन्होंने अपने मम्मी पापा को परेशान कर रखा था, अर्थात पूरे सदस्यों को परेशान करके रखा था। तभी एक दिन अचानक टीवी देखते समय टीवी सीरियल के Chhote Bhim ने, Chhote Bhim नामक टीवी में एक सीरियल आता है, आपको भी पता होगा, तो उसी टीवी सीरियल के Chhote Bhim ने संजू बाबा का हाथ पकड़ लिया और संजू बाबा को डरवाते हुए उससे प्रतिज्ञा करवाया। हाथ पकड़कर संजू बाबा को डरवाते हुए उससे एक प्रतिज्ञा करवाया। किसने करवाया? Chhote Bhim ने। क्या प्रतिज्ञा करवाई? कि वह हाथ तभी छोड़ेगा संजू बाबा का जब वह यह स्वीकार करे कि अब से वह पापा को समाचार देखने देगा और मम्मी को भी मनपसंद सीरियल देखने देगा।
और टीवी ज़्यादा नहीं देखेगा, पढ़ाई पर ध्यान देगा, वरना बाहर, वरना वह छोटा भीम यानी छोटा भीम अपने साथ कालिया को भी लाने की बात कहकर संजू बाबा को इतना डरा दिया, इतना डरा दिया कि संजू ने Chhote Bhim की हर बात को मानने को तैयार हो गया। और इस तरह से अब उसके पापा मम्मी भी अपने पसंद के सीरियल, समाचार, क्रिकेट आदि देख सकने लगे और संजू भी पढ़ाई में मन यानी पढ़ाई में ध्यान देने लगा। अगर टीवी अधिक देखने की इच्छा होती तो उसे कालिया की याद आ जाती और वह अपने मन को समझा लेता था। तो इस प्रकार से Chhote Bhim ने सबक सिखा दिया किसको? संजू बाबा को। तो Chhote Bhim ने सिखाया सबक नामक पाठ से संजू बाबा नाम के बच्चे को जो सीमा से अधिक शैतानी करता था। अतः यह कहानी हमें यह, अ, सीख देती है कि हमें सीमा में रहकर हर कार्य करने चाहिए और हमें सीमा में रह, रहकर कार्य करने की शिक्षा प्राप्त होती है। किसी भी चीज़ की अति बुरी होती है, हमें सिर्फ अपने ही बारे में नहीं सोचना चाहिए बल्कि दूसरों का भी ध्यान रखना चाहिए। यही जीवन का मूल्य है। अर्थात इस कहानी से यह शिक्षा प्राप्त होती है कि अति यानी कोई भी चीज़ की अत्यधिक चीज़ यानी उसको बहुत अधिक करना हमेशा नुकसानदायक यानी नुकसान होता है। अति हमेशा बुरी होती है। हमें अपने ही बारे में नहीं सोचना चाहिए, हमें अगले के बारे में, दूसरों के बारे में भी सोचना चाहिए। तभी दूसरों को भी ध्यान में रखना चाहिए कि हमारे अलावा औरों की भी कोई इच्छा है, उसको भी समय देना चाहिए, उसको भी यानी उसको भी मौका देना चाहिए। और यही जीवन का सच्चा मूल्य है। ये कहानी हमें यही शिक्षा देती है। बच्चों, इस पाठ से आपको ये शिक्षा प्राप्त होती है। धन्यवाद।